दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर, 20 जोड़ी पैसेंजर ट्रेनें फिर से चलेगी। जी हां, पटना से सासाराम, बरौनी, गया, मुजफ्फरपुर समेत पूर्व मध्य रेल के विभिन्न स्टेशनों के बीच 20 जोड़ी स्पेशल ट्रेनों का परिचालन पुनर्बहाल किया जाएगा। पूर्व मध्य रेल के अलग अलग रेल मंडल की ओर से हाजीपुर रेल मुख्यालय को भेजे गए प्रस्ताव पर मुहर लग गई है। जिन ट्रेनों को फिर से चलाने की अनुमति मिली है वे पैसेंजर स्पेशल ट्रेनों के रूप में चलाई जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन ट्रेनों को मंजूरी मिली है उसमें आरा सासाराम, सासाराम पटना, डेहरी बरवाडीह, डेहरी बरकाकाना, किऊल गया, किऊल जमालपुर, गोमो बरवाडीह, डेहरी बरवाडीह, सिंदरी डाउन धनबाद, धनबाद चंद्रपुरा, मुजफ्फरपुर पाटलिपुत्र, समस्तीपुर मुजफ्फरपुर, बरौनी पाटलिपुत्र, पटना डीडीयू, पटना गया, बरौनी दानापुर, बरौनी पटना, पटना आरा, समस्तीपुर मुजफ्फरपुर और मुजफ्फरपुर नरकटियागंज ट्रेन शामिल है। बड़ी खबर, आईएसआई के निशाने पर बिहार और उत्तर प्रदेश के मजदूर, पुलिस अलर्ट। जी हां, पाकिस्तान खुफिया एजेंसी आईएसआई भारत में धमाके के लिए लगातार साजिशें चल रहा है। दरभंगा पार्सल ब्लास्ट के अभी चंद दिन हुए थे कि बिहार उत्तर प्रदेश के मजदूरों से भरे ट्रेन उड़ाने की नई साजिश का खुलासा हुआ है। इसके पीछे भी आईएसआई का हाथ होने की खुफिया इनपुट के बाद बिहार पुलिस अलर्ट पर है। जिला पुलिस को जीआरपी और खासकर रेलवे स्टेशनों पर चौकसी बढ़ा दी गई है। आरपीएफ के साथ तालमेल बैठाते हुए अत्यधिक सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए हैं। आपको बता दें कि खुफिया एजेंसी को इनपुट मिली है कि आईएसआई ने पंजाब स्थित अपने एजेंट से संपर्क साधा है। एजेंट को निर्देश दिए गए हैं कि वो ऐसे ट्रेनों को निशाना बनाएं जिसमें बिहार और उत्तर प्रदेश के मजदूर आते जाते हैं। धमाके के लिए टाइमर और बम मुहैया कराने की बात आईएसआई द्वारा कही गई है। एजेंट की जिम्मेदारी सिर्फ टाइमर और बम को तार से जोड़कर धमाका कराने की है। बड़ी खबर, जनसंख्या कानून पर योगी आदित्यनाथ सरकार ने बढ़ाई बढ़त, एमपी और बिहार जैसे राज्यों में भी उठ रही है मांग। जी हां, उत्तर प्रदेश में आबादी कंट्रोल करने के लिए कानून बनाने की तैयारी के बीच अब बिहार और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में भी ऐसे ही मांग उठने लगी है। उत्तर प्रदेश के विधि आयोग ने जनसंख्या नियंत्रण कानून का ड्राफ्ट तैयार किया है, जिसके मुताबिक दो से ज्यादा बच्चे वाले लोगों को सरकारी नौकरी और अन्य कल्याणकारी योजनाओं के लाभ नहीं दिए जाएंगे। अब इस फॉर्मूले को दूसरे राज्य में भी पसंद किया जा रहा है और ऐसा ही कानून बनाने की मांग हो रही है। यहाँ तक कि बिहार में तो बीजेपी और नीतीश की जेडीयू के बीच इस मसले पर मतभेद भी उभर आए हैं। बिहार के बीजेपी एमएलसी सम्राट चौधरी ने भी यूपी की तर्ज पर जनसंख्या कानून पर आगे बढ़ने की मांग की है। सम्राट चौधरी ने कहा कि आबादी को नियंत्रित करने के लिए एक कानून बनाया जाना चाहिए।
अगली बड़ी खबर, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में जनसंख्या कानून का कोई लेन देन नहीं, सम्राट चौधरी का बड़ा बयान। बढ़ती जनसंख्या को लेकर अब देश में नीति बनाने की मांग की जाने लगी है। हालाँकि बिहार में जदयू और भाजपा इस मुद्दे पर अलग अलग राय रखती है। इसी बीच बिहार सरकार के पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा कि इस वर्ष 2021 में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत राज चुनाव में जनसंख्या कानून का कोई लेना देना नहीं है। पहले की तरह जो दो से अधिक बच्चों वाले प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं, वे भी चुनाव लड़ते रहेंगे। मंत्री ने कहा कि बिहार नगर निकाय चुनाव में दो से अधिक बच्चे वाले प्रत्याशियों को चुनाव लड़ने से रोक है, लेकिन पंचायती राज के चुनाव में पंचायती राज कानून में इस तरह का कोई प्रावधान नहीं है। अगली बड़ी खबर, सरकारी सेवकों के लिए अच्छी खबर, लॉकडाउन में दफ्तर नहीं आए तो भी मिलेगा जून का पूरा वेतन। जी हाँ, बिहार में सरकारी सेवकों के लिए एक अच्छी खबर है। सरकारी कर्मियों को जून महीने का पूरा वेतन दिया जाएगा। ऐसे कर्मचारी जो लॉकडाउन के दौरान दफ्तर में हाजिरी न बना पाए, उन्हें सरकार जून महीने का पूरा वेतन देगी। वित्त विभाग ने सभी विभागों को इसके लिए दिशा निर्देश जारी कर दिया है। आपको बता दें कि जून महीने में सरकारी दफ्तर पचास फ़ीसदी उपस्थिति के साथ खुल रहे थे। सरकार के इस आदेश का फायदा न केवल नियमित कर्मियों को मिलेगा, बल्कि संविदा पर कार्यरत और एजेंसी के माध्यम से काम करने वाले कर्मचारी भी इस दायरे में आएँगे। वित्त विभाग ने सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव, सभी प्रमंडलीय आयोग, जिला के डीएम और कोषागार पदाधिकारियों को निर्देश जारी कर दिया है। बड़ी खबर, बिहार में काल बना वज्रपात, एक साल में ठनका से 401 लोगों की मौत, रिपोर्ट में हुआ खुलासा। जी हां, बिहार में लगातार हो रही बारिश और वज्रपात से कई इलाकों में जनजीवन अस्त व्यस्त पड़ा हुआ है। बाढ़ की वजह से लोगों को हाईवे और उच्च स्थानों पर शरण लेनी पड़ रही है। वहीं बारिश के दौरान वज्रपात होने से होने वाली मौत के आंकड़े डराने वाला है। प्रदेश की बात करें तो बिहार में ठनका गिरने से सबसे अधिक लोगों की मौत हुई है। एक रिपोर्ट से पता चला है कि बिहार में एक अप्रैल दो हज़ार बीस से इकतीस मार्च 2021 तक ठनका गिरने से करीब 400 से अधिक लोगों की मौत हुई है। बिहार में वज्रपात से हुई मौत का यह आंकड़ा डरावना है। अगली बड़ी खबर, अगले तीन दिनों तक बारिश और उमस झेलेगा बिहार। जी हाँ, बिहार में अगले तीन दिन हल्की से मध्यम बारिश और उमस के आसार है। बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का केंद्र बन रहा है, इसकी वजह से समूचे प्रदेश में उमस से सामान्य से काफी अधिक हो जाएगी। इसी दौरान प्रदेश में कई स्थानों में धूप भी तेज निकलेगी, इसकी वजह से तापमान में बढ़ोतरी के आसार है। फिलहाल प्रदेश में मानसून सक्रिय है। इधर उत्तर बिहार में अगले दो दिनों तक कुछ स्थानों पर गरज के साथ बारिश की संभावना है। इस दौरान हल्की से मध्यम बारिश भी होने के आसार है। बारिश के दौरान हवा भी चल सकती है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 15 जुलाई तक कहीं-कहीं हल्की वर्षा हो सकती है।
अगली बड़ी खबर, लॉकडाउन में बंद मकान और प्रतिष्ठानों को नहीं देना होगा कचरा शुल्क, पटना नगर निगम ने दी राहत। जी हाँ, पटना में रहने वाले को नगर निगम ने एक राहत दी है। लॉकडाउन के दौरान बंद मकानों और प्रतिष्ठानों से कचरा शुल्क नहीं लिया जाएगा। जो कचरा शुल्क देंगे उन्हें अलग से इसकी रसीद दी जाएगी। इनसे केवल होल्डिंग टैक्स की वसूली होगी, कचरा शुल्क इसके साथ नहीं जोड़ा जाएगा। पिछले दिनों नगर आयुक्त और स्थायी समिति के सदस्यों संग चर्चा करने के बाद पटना के मेयर सीता साहू ने इसकी घोषणा की है। वहीं अगली बड़ी खबर, अब पटना में रहने वाले किराएदारों से भी नगर निगम वसूलेगा पैसा, हर महीने देने होंगे इतने रुपये। जी हां, अब राजधानी में किराएदारों से भी कचरा शुल्क वसूला जाएगा। इसके लिए मकान मालिकों से किराएदारों की सूची मांगी जाएगी। विस्तृत जानकारी टैक्स कलेक्टर के माध्यम से भी प्राप्त की जाएगी। आपको बता दें कि पटना नगर निगम क्षेत्र में पाँच लाख से अधिक किराएदार हैं। प्रत्येक किराएदार से तीस रुपये घरेलू कचरा शुल्क वसूला जाएगा। इससे नगर निगम के मासिक कचरा शुल्क में पंद्रह लाख रुपये वृद्धि होने की संभावना है। अगली बड़ी खबर 18 किलोमीटर सुरंग से होकर गुजरेगी पटना मेट्रो 14 किलोमीटर में होगा एलिवेटेड। जी हां, पटना मेट्रो राजधानी के अधिकांश इलाकों में सुरंग से होकर गुजरेगी। सगुना मोड़ से गोला रोड और अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल पहाड़ी से कंकड़ के मलाही पकड़ी तक एलिवेटेड ट्रैक से गुजरेगा। गोला रोड से सुरंग शुरू होगी जो पाटलिपुत्र स्टेशन बेली रोड होते हुए पटना जंक्शन को जोड़ेगी। एलिवेटेड ट्रैक की ऊंचाई औसतन तेरह मीटर और सुरंग सतह से डेढ़ सौ फीट तक नीचे होगी। अगली बड़ी खबर, पूर्व क्रिकेटर यशपाल शर्मा का निधन, देश में शोक की लहर। जी हां, पूर्व क्रिकेटर यशपाल शर्मा का कल दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप विजेता टीम के सदस्य रह चुके छियासठ वर्षीय पूर्व क्रिकेटर यशपाल शर्मा का निधन से देश में शोक की लहर है। पीएम नरेंद्र मोदी, अमित शाह, राजनाथ सिंह, ममता बनर्जी समेत कई राजनेताओं ने उनके निधन पर दुख जताया है। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान कपिल देव और दिलीप वेंगसरकर ने भी गहरा दुख जताया है। यशपाल शर्मा के निधन से खेल जगत में शोक की लहर है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप में यशपाल शर्मा ने विश्व कप के सेमीफाइनल में इंग्लैंड के खिलाफ टीम का सर्वाधिक स्कोर बनाकर भारत को फाइनल तक पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। उन्होंने उत्तर प्रदेश के कोच की भी भूमिका निभाई थी। अगली बड़ी खबर, मंत्री अशोक चौधरी की बढ़ सकती है मुश्किलें, मंत्री बनाए जाने फैसले को पटना हाईकोर्ट में चुनौती। जी हां, बिहार सरकार के मंत्री और जेडीयू नेता अशोक चौधरी की मुश्किलें बढ़ सकती है। दरअसल अशोक चौधरी को भवन निर्माण मंत्री के पद पर नियुक्ति को पटना हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। संतोष कुमार की ओर से दायर अर्जी पर मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल तथा न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने आंशिक सुनवाई के बाद मामले पर अगली सुनवाई उन्नीस जुलाई को करने का आदेश दिया है। याचिकाकर्ता के वकील दिनू कुमार के मुताबिक एमएलसी अशोक चौधरी का टर्म समाप्त होने के बाद भी वे 6 मई 2020 से 5 नवंबर 2020 तक मंत्री पद पर बने रहे। उसके बाद किसी हाउस के सदस्य नहीं होने के बावजूद इन्हें 16 नवंबर 2020 को फिर से मंत्री पद का शपथ ग्रहण करा दिया गया था। उसके बाद 17 मार्च को राज्यपाल ने अशोक चौधरी को विधान पार्षद के रूप में मनोनीत किया।
उन्होंने भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरसठ वन तथा एक सौ चौसठ चार का हवाला देते हुए कहा कि मंत्री पद पर बने रहने के लिए किसी सदन का सदस्य होना अनिवार्य है। किसी भी सदन के सदस्य नहीं होने के बावजूद किसी को मंत्री बनाया जा सकता है, लेकिन मंत्री को माह के अंदर किसी सदन का चुनाव जीत सदस्य बनना अनिवार्य है। भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी किसी सदन का चुनाव नहीं लड़े हैं, उन्हें मनोनीत किया गया है। ऐसे में वे पद पर बने रहने के लायक नहीं है। इस मामले में हाईकोर्ट अगली सुनवाई 19 जुलाई को करेगी। अगली बड़ी खबर, दरभंगा रेल लाइन पर चौथे दिन भी परिचालन बाधित, पांच जोड़ी ट्रेनें रद्द, दो जोड़ी ट्रेनों को रूट डाइवर्ट। जी हां, समस्तीपुर दरभंगा रेलखंड पर नदियों के जलस्तर में लगातार हो रही वृद्धि से चौथे दिन भी ट्रेनों का परिचालन बाधित रहा। वहीं बूढ़ी गंडक के रेल पुल संख्या वन पर भी लगातार पानी का दबाव बढ़ने के कारण रेलवे ने चौदह जुलाई को भी Janaki express, Bhagalpur Jaynagar intercity express, Darbhanga Rajendra Nagar intercity express सहित दस ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया है। इसके अलावा दरभंगा नई दिल्ली स्पेशल ट्रेन 14 जुलाई को दरभंगा सीतामढ़ी नरकटियागंज गोरखपुर के रास्ते चलाई जाएगी। इसी प्रकार ट्रेन संख्या जीरो पाँच दो तीन दो दरभंगा कोलकाता स्पेशल ट्रेन 14 जुलाई को दरभंगा सीतामढ़ी मुजफ्फरपुर समस्तीपुर के रास्ते चलाई जाएगी, जबकि ट्रेन संख्या जीरो नौ वन छः छः दरभंगा अहमदाबाद एवं ट्रेन संख्या जीरो पाँच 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 नौ दरभंगा अहमदाबाद चौदह जुलाई को दरभंगा सीतामढ़ी मुजफ्फरपुर के रास्ते चलाई जाएगी। अगली बड़ी खबर, इग्नू में जून टर्म एंड परीक्षाओं के लिए डेट शीट जारी, तीन अगस्त से 9 सितंबर तक होगी परीक्षाएं। जी हां, कोरोना महामारी के चलते लंबित चल रहे जून 2021 टर्म एंड एग्जाम के लिए टाइम टेबल इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय ने जारी कर दिया है। विश्वविद्यालय द्वारा कल 13 जुलाई 2021 को official website IGNOU dot A C dot in पर जारी इग्नू जून टीईटी 2021 डेट शीट के अनुसार विभिन्न स्नातक, स्नातक course, post graduate diploma, diploma post graduate certificate और सर्टिफिकेट कोर्सेज के लिए जून 2021 में समाप्त हुए सत्र के लिए परीक्षाओं का आयोजन 3 अगस्त से 9 सितंबर 2021 तक किए जाएंगे। और अंत की बड़ी खबर, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया सितंबर में शुरू करेगा स्पुतनिक वी का उत्पादन। जी हां, रूसी प्रत्यक्ष निवेश कोष के सीईओ किरिल दिमित्रिएव ने कहा कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया सितंबर में स्पुतनिक वी का उत्पादन शुरू करेगा। कुछ अन्य निर्माता भी भारत में इस वैक्सीन का उत्पादन करने के लिए तैयार है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि यूपी की तरह क्या बिहार में भी जनसंख्या नियंत्रण के लिए कोई कानून आना चाहिए या नहीं? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।